सो Hi guys, मेरा नाम है नितिन और आप सभी का स्वागत है Nitin Meena यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, हमारे चैनल पे काफ़ी सारे वीडियोस अवेलेबल है मेडिकल रैप्स के बारे में। अगर आप मेडिकल रैप्स हो या फिर मेडिकल रैप्स बनना चाहते हो तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके या फिर चैनल में जाके सारे वीडियोस चेक कर सकते हो। वो सारे वीडियो जॉब से रिलेटेड ही है, आपको कहीं ना कहीं काफ़ी हेल्प करने वाले हैं। इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि कैसे आप लाखों रुपए भी कमा सकते हो एज अ मेडिकल रैप्स। तो ये है ना, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, अगर आपने कहीं भी थोड़ा स्किप कर दिया तो मुझे नहीं लगता कि आपको ये साथ ज़्यादा समझ में आने वाला है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा हम डीप में बात करने वाले तो ही आप समझ जाओगे। तो ये एक्सपीरियंस और फ्रेशर दोनों के लिए उतना ही ज़रूरी है। तो दोस्तों, जब भी मैंने अपना करियर स्टार्ट करा था तभी से मैंने ये चीज़ें सीखी है। देखो, जब भी हम फील्ड में जाते हैं ना तो हम, आप मान के चलिएगा आपको दो तरीके के MR मिलने वाले हैं। जब भी आप देखोगे आपको हमेशा दो तरीके के MR मिलने वाले हैं। तो दो तरीके के MR, एक MR ऐसे होते हैं जो कि थोड़े से लेज़ी टाइप में होते हैं, है ना, जिनका काम कंपनी ने बोला है आपको 11 कॉल करना है तो वो सिर्फ 11 कॉल करेंगे, 4-5 रिटेलर्स मिलेंगे और अपने घर जाएंगे। उनका ऑब्जेक्टिव ये रहता है कि आपको हमको बैग लेके जाना है, फील्ड में काम करना है, 11 कॉल करना है, बैक टू अपने घर आ जाना है ना। और एक जो ये हो गया एक टाइप के MR, एक जो अलग टाइप के MR है तो कंपनी ने 11 कॉल का बोला है तो उसके बाद वो एक्स्ट्रा एफर्ट भी लेंगे, 11 कॉल करने का उनका तरीका भी अलग होगा। एक्चुअली क्या रहता है कि जब हम इस तरीके से वर्किंग करते हैं ना कि बस हमको जाना है और आना है, इसमें क्या होता है आपका एक, एक साल छः महीने, एक साल दो साल तक आपका जॉब ठीक लगता है, उसके बाद आपके ऊपर आने लगता है प्रेशर। प्रेशर क्यों आता है? क्योंकि आपने जो अपना दो साल था वो बिल्कुल आपने वेस्ट करा है। और वहाँ पे एक एक्सपी जो दूसरे तरीके के MR रहते हैं वो हर दिन को, हर कॉल को इतना अच्छे से करते हैं, इतना यूटिलाइज़ करते हैं अपने टाइम को कि जब उनका एक रिलेशन बिल्डअप हो जाता है फिर उनको कभी भी सेल्स प्रेशर नहीं आता है और उनकी ग्रोथ एकदम बढ़ते जाती है। यहाँ पे जो अदर टाइप के MR रहेगा वो क्या कहेगा, फ्रस्ट्रेशन में आ जाएगा, कंपनी चेंज करेगा। कंपनी भी आप जब चेंज करते हो, 2 से 3 कंपनी आप चेंज कर सकते हो, उसके बाद आप पे क्वेश्चन मार्क लग जाएगा कि ये लड़का स्टेबल नहीं है, अगर हमने इसको इस कंपनी में लिया तो दो छः महीने एक साल बाद ये यहाँ से भी छोड़ के चले जाएगा, तो फिर उसका करियर आप समझिए ख़त्म हो जाता है। तो आपको जब इनिशियली आप स्टार्ट करते ना तो ऐसे MR आपको 90% मिलेंगे, मैं फील्ड में बता दूँ, और जो काम करने वाले वो मिलेंगे वो सिर्फ 10% मिलेंगे। तो इस तरीके के MR से आप बच के रहिएगा, ठीक है। इनसे भी हमें काम रहता है, इनकी बात इधर से सुनो इधर से निकाल दो, बस इतने ही इनसे टच में रहता है। आपको फॉलो करना है जो सीनियर MR रहते, अच्छा कुछ कुछ MR रहते आप देखो काफ़ी सीनियर हो जाते, तो आपके मन में क्वेश्चन आता होगा कि यार ये इतना काम क्यों करते, अभी तो इनके इतने रिलेशन बिल्डअप हो गए होंगे, वो और भी अपनी ग्रोथ चाहते हैं। इवन कई बार उनको ऑफर रहता है कि आप एरिया मैनेजर बन सकते हो, पर कुछ रहते हैं रीजंस, वो प्रमोशंस नहीं लेना चाहते हैं। तो आप उनको फॉलो करिए, उनसे बात करिए, उनका तरीका देखिए, वो केमिस्ट पे कैसे बात करते, वो डॉक्टर से कैसे बात करते, उनसे दोस्ती बनाइए तो आप भी उनके जैसे कमा सकते हो। इवन आप यकीन नहीं करेंगे, ऐसे ऐसे MR भी है जिनका कि आज के टाइम में आपको मिल जाएंगे पर काफ़ी कम रहते हैं, जिनका कि 10 से 12 लाख रुपए का पैकेज रहता है। इवन इन वो आप मानो सैलरी एक्सपेंस मिला के लाख रुपए मंथली निकाल लेते हैं और इंसेंटिव उससे अलग रहता है। ये काफ़ी सारे MR ऐसे हैं जो इतना पैसा अभी भी कमा रहे हैं। As a area manager, as a RM से भी ज़्यादा पैसा एज अ MR कमाया जा सकता है, तो ये बात ध्यान रखिएगा। और अभी भी क्या है यार, जब निकले ही है ना 11 कॉल करने, 11 वो भी कर रहे हैं, 11 हम भी कर रहे हैं, तो तरीके से ही करो ना। 11 की जगह 10 करो, 9 करो, पर उनको तरीके से करो कि मज़ा आए अपने को भी। जब आप घर पे जाओ ना तो लगे कि हाँ आज मैंने रियली काम करके आया है। आपको अंदर से एक प्राउड फील होना चाहिए कि आज मैंने कन्वर्जन करके आया। अगले दिन उनका फॉलोअप आपको कैसे लेना है, आपके एरिया मैनेजर से बात करो कि सर ऐसे ये प्रॉब्लम आई है। जब आप काम करोगे ना तो आपको प्रॉब्लम्स भी आएगी, आप प्रॉब्लम्स आएगी, आप अपने सीनियर से बात करोगे तो उनको भी पता चलेगा कि हाँ ये काम कर रहा है। अगर आपको प्रॉब्लम्स ही नहीं आ रही तो इसके दो होते हैं, एक तो आप बहुत एक्सपीरियंस हो गए या फिर आप अपने काम के साथ कंप्रोमाइज़ कर रहे हैं आपको। तो ये वीडियो मुझे लगता है काफ़ी हेल्पफुल होगा यार। जब भी काम करो मोटिवेट होके करो, है ना। आपको कुछ करके आना है, कुछ कन्वर्स कन्वर्जन करना है यार। मैं अगर मिल रहा हूँ, 11 कॉल कर रहा हूँ, तो मेरा कॉल का इतना इम्पेक्ट नहीं रहेगा कि मैं कन्वर्जन नहीं निकाल पाऊँ या फिर मैं सिर्फ घूम के घर पे आ रहा हूँ। तो ये चीज़ें अपने दिल से आपको सोचना रहेगा तो ही आप इतने पैसे कमा सकते हो। हाँ, काफ़ी पैसे आप निकाल सकते हो। तो I think video काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। प्लीज़ यार कमेंट करिएगा, और भी कोई कन्फ्यूजन हो तो Instagram पे हमें फॉलो कर लीजिएगा, तो वहाँ भी कुछ क्वेश्चंस हो तो आप मुझे Instagram पे डीएम कर सकते हैं। लाइक करिएगा हमारे चैनल को और सब्सक्राइब करिएगा। Thank you very much.